हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel kitchen king में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया रेसिपी लेके आया हूँ। आज हम बनाएँगे करेले का चिप्स। आप इसको karela fry भी बोल सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो फिर चलिए दोस्तों, ज़्यादा बातचीत ना करके आज की एक karela chips की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे लिया है थोड़े से करेला, एकदम छोटा छोटा साइज़ का करेला है और एकदम फ्रेश है। अभी हम सबसे पहले करेला को छोटा छोटा करके काट लेंगे। पहले हम इसका ऊपर का हिस्सा को काट लेंगे, इसके बाद हम इसका नीचे का हिस्सा को भी काट देंगे। अभी हम इसको छोटा छोटा गोल गोल करके चीप साइज़ में काट लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरह आपको काटना है। ये देखिए, और इसका अंदर में जो बीज निकल रहा है, जो थोड़ा टाइट टाइट होगा उसको निकाल दीजिएगा। और इसी तरह एक एक करके सारे करेला को काट लेना है। और ये देखिए दोस्तों, हमने सारा करेला को काट लिया है और इसको पानी से भी एक बार अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। इसका कड़वापन हटाने के लिए इसमें नमक और नींबू डालते हैं। चलिए मैं आपको इसका बीज दिखाता हूँ। ये देखिए, इसको हमने हटा दिया है। चलिए अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा मसाला डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम सारा करेला को एक छोटा कटोरे में डाल देंगे और इसका ऊपर एक के बाद एक सारे मसालों को डालते जाएँगे। पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अरारोट पाउडर यानी कि कॉर्नफ्लोर। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा maida. maida को डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा haldi powder. इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा gota jira, थोड़ा सा chat masala. इसको डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और अभी हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। हमने आधा नींबू का रस लिया है, इसको निचोड़ लेंगे। चलिए अब हम अच्छी तरह से इसको हाथों से मिला लेते हैं। अगर आपको ये मिलाने के बाद थोड़ा सूखा लगे तो आप इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। हम बाद में चेक करेंगे। और ये देखिए, हमने इसको अच्छी तरह से मिला लिया है। ये थोड़ा सूखा सूखा लग रहा है। ये देखिए, अब हम इसमें हल्का सा पानी डाल देंगे। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, एकदम हल्का पानी डालना है। ये देखिए, बिल्कुल इतना। चलिए अब हम इसको फिर एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। मैंने जो नमक और नींबू का बात किया था, करेला को काट के इसका ऊपर जो डालते हैं, उसको डालने से इसका कड़वापन तो दूर रह जाता है, लेकिन इसमें जो विटामिन रहता है ये पूरा चला जाता है। इसमें अभी हम और दो चीज़ डालेंगे। ये देखिए, एक चम्मच adrak laisun का पेस्ट और थोड़ा सा kadi patta. अब हम इसको में इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं और लास्ट में हम इसमें चार पांच Hari mirchi भी डाल देंगे। चलिए अब इसको फ्राई करते हैं। तेल गरम है, चलिए अब हम चेक करते हैं। ये देखिए एकदम गरम है। अभी हम थोड़ा थोड़ा करके सारे करेला को डालते जाएंगे। अब जब भी इसको फ्राई करें, गैस को हाई पे रखें, इसके बाद मीडियम में कर दें और इसको थोड़ी देर अच्छी तरह से फ्राई करने के बाद निकाल लीजिए। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। और ये देखिए अभी अच्छी तरह से फ्राई हो गया है और इसमें बहुत ही अच्छा कलर आया है। चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए ये बहुत ही क्रिस्पी बना है। अभी हम इसको छान के एक प्लेट में निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारा पहला बैच बन के रेडी हो गया है। और इसी तरह हमें थोड़ा थोड़ा करके सारा करेला को चिप्स को फ्राई कर लेना है। हमारा करेला बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है, आप देख सकते हैं। दोस्तों आज का ये मेरा करेला का चिप्स का recipe आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया recipe के साथ। Thanks for watching my video friends.